Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 17 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, किस दिग्गज बल्लेबाज ने संन्यास की घोषणा की है? ऑप्शंस हैं महेंद्र सिंह धोनी, सुरेश रैना, अजिंक्य रहाणे या रोहित शर्मा। तो 15 अगस्त को महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना दोनों ने ही संन्यास की घोषणा की है। महेंद्र सिंह धोनी हमारे देश के क्रिकेट टीम के सफल कैप्टन भी रह चुके हैं। इन्होंने 2014 में ही टेस्ट से संन्यास ले लिया था और वनडे और टी ट्वेंटी फॉर्मेट से 15 अगस्त को संन्यास लिया है। इन्होंने कुल साढ़े तीन सौ ओडीआई मैचेस खेले हैं, जिनमें इन्होंने दस हज़ार सात सौ तिहत्तर रन बनाए हैं और अंठानबे इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैचेस में एक हज़ार छः सौ सत्रह रन बनाए हैं। बात करें सुरेश रैना की, तो सुरेश रैना ने 226 मैचों में 5615 रन बनाए हैं और टी ट्वेंटी में 78 मैचों में 1605 रन बनाए हैं। सुरेश रैना आईपीएल के सबसे ज़्यादा मैचेस खेलने वाले खिलाड़ी भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य कोविड परीक्षणों के संचालन में शीर्ष पर है? ऑप्शंस है तमिलनाडु, कर्नाटका, असम या उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश कोविड परीक्षणों के संचालन में शीर्ष पर है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी सही है। उत्तर प्रदेश में 13 अगस्त 2020 तक कोविड परीक्षणों के आंकड़े 36 लाख नमूनों तक पहुंच गए हैं। उत्तर प्रदेश में दैनिक आधार पर लगभग एक लाख कोविड परीक्षण हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेल्थ एंड वेल्थ सेंटर के परिचालन में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? ऑप्शंस है सिक्किम, आंध्र प्रदेश, पंजाब या हिमाचल प्रदेश। तो पंजाब ने केंद्र सरकार द्वारा जारी राज्यों की नवीनतम रैंकिंग के अनुसार स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों, जिसे हेल्थ एंड वेल्थ सेंटर भी कहते हैं, इसके संचालन में पहली रैंक हासिल की है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी पंजाब सही है। इस योजना की शुरुआत 2019 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में श्रेष्ठ केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा किसे दिया गया है? ऑप्शंस हैं Jamia Millia Islamia university, Delhi university, Rajiv Gandhi university या जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। तो जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी को सर्वश्रेष्ठ केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। इसने 90% स्कोर हासिल किया है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश का राजीव गांधी यूनिवर्सिटी दूसरे नंबर पे है और तीसरे नंबर पे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ अंतरिक्ष सहयोग पर समझौता किया है? ऑप्शंस है साउथ अफ्रीका, नाइजीरिया, मलावी या मोरक्को। तो नाइजीरिया के साथ भारत ने अंतरिक्ष सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी नाइजीरिया सही है। इसमें भारत और नाइजीरिया के बीच शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए अंतरिक्ष की खोज और उपयोग में सहयोग पर समझौता किया गया है। इसमें संयुक्त अंतरिक्ष अनुसंधान और विकास, ग्रहों की खोज के लिए समझौता हुआ है। नाइजीरिया की बात करें तो नाइजीरिया की राजधानी अबूजा है। ये एक अफ्रीका कॉन्टिनेंट का देश है। इसके प्रेसिडेंट मुहम्मदू बुहारी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं विशेष कुमार, गगन अरोड़ा, विक्रम दोरीस्वामी, जगदीश मेनन। तो विक्रम दोरीस्वामी को बांग्लादेश में भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। ये उन्नीस सौ बानवे के बैच के आईएफएस अधिकारी हैं। ये वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और बैठकों में अतिरिक्त सचिव प्रभारी हैं और अब ये बांग्लादेश में शिव गांगुली की जगह लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय टीम का आधिकारिक प्रायोजक कौन बना है? ऑप्शंस हैं इनॉक्स ग्रुप, हीरो मोटर्स, डीएलएफ या रिलायंस। तो आइनॉक्स ग्रुप टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय टीम का आधिकारिक प्रायोजक बना है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण टोक्यो ओलंपिक 2021 में करवाया जाएगा, ये 2020 में होना था। आईएनएक्स एक मल्टीप्लेक्स सीरीज कंपनी है, इसके सीईओ आलोक टंडन हैं और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में एनपीपीए एक इकाई स्थापित करेगा? तो कर्नाटका में एनपीपीए एक इकाई स्थापित करेगा, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी कर्नाटका सही है। कर्नाटका राज्य में औषधि नियंत्रण विभाग के समन्वय में नेशनल फार्मास्यूटिकल्स प्राइसिंग अथॉरिटी ने राज्य में मूल्य निगरानी और संसाधन इकाई की स्थापना की है। The national pharmaceuticals pricing authority भारतीय सरकार की एक औषधि नियंत्रक एजेंसी है। एनपीपीए की स्थापना 29 अगस्त उन्नीस में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गो एयर ने किसे नया सीईओ नियुक्त किया है? ऑप्शंस है दिनेश कुमार त्रिपाठी, अतुल कुमार जैन, अनिल कुमार चावला या कौशिक खोना। तो कौशिक खोना को गो एयर ने नया सीईओ बनाया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी सही है। गो एयर की बात करें तो गो एयर का मुख्यालय मुंबई में है और इसके फाउंडर जहांगीर वाडिया हैं और कौशिक खोना विनय दुबे की जगह लेंगे। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.